हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल engineering.in में। दोस्तों RGPV ने आज एक नोटिस जारी किया है जिसमें कि बताया गया है एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पूरी करने के लिए before the second mock test. Okay, तो आज हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं, सारे स्टेप्स के बारे में बात करेंगे, कहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो सके। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि RGPV से जो भी न्यूज़ आती है वो आप तक टाइम पर पहुंचती रहे और आप सारी चीज़ें टाइम पर कंप्लीट कर पाए, सारी प्रोसेस टाइम पर कंप्लीट कर पाए। ओके, तो चलिए देखते हैं इस नोटिस में क्या है। Instruction for registration process before second mock test. जैसे कि RGPV स्टूडेंट ने 5 से 10 तारीख तक के पहला mock test दिया है, अब second mock test के पहले आपको एक रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर उसी के बारे में आपको बताया गया है। तो ये जो रजिस्ट्रेशन है वो 12 अगस्त से शुरू होगा और 15 अगस्त तक के चलेगा। 15 अगस्त को रात को 12 बजे के पहले तक आप ये रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, 12 से 15 तारीख तक के बीच। और आपको इस रजिस्ट्रेशन करने के लिए कहाँ पर जाना है तो उन्होंने एक पोर्टल भी दिया हुआ है, R G P V dot E D U V I T A dot in. इस पोर्टल पर आपको जाना है। वहाँ पर जैसे ही आप जाएंगे इस पोर्टल पर आपको सारे डेटा आपको पूछेगा, आपकी फ़ोटो ली जाएगी, ओके। और ये जो फ़ोटो है वो एग्ज़ाम के टाइम में वो लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आप जैसे ही इस पोर्टल पर जाएंगे तो आपको इनरोलमेंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालने बोलेगा, जो कि सेम होनी चाहिए जैसा कि आपके स्मार्ट कार्ड में होगी और RGPV के स्टूडेंट लॉगिन में होगी, उससे ये, अ, मैच होनी चाहिए। और जैसे ही ये मैच होगी, after checking your enrolment number and D O B from record of university, ये आपके यूनिवर्सिटी के रिकॉर्ड के अनुसार होगी, वो चेक करेंगे और सिस्टम आपको सीधे बता देगा आपका नाम और करंट आईपी एड्रेस, यदि ये सब सेम होगा तो, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, ये आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालने के लिए कहेगा और इस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को भी वो लोग ऑफिशियल रिकॉर्ड से मैच करेंगे, ये भी सेम होना चाहिए। यदि आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी रिकॉर्ड के अनुसार नहीं होगी RGPV की तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको वहाँ पर वो तुरंत अपडेट करने के लिए भी कहेगा, तो आप अपडेट भी कर सकते हैं अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ठीक है। और जैसे ही ये आपको यदि सेम है आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, तो ये आपको नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा जहाँ पर आपको फ़ोटो, अ, अपलोड करना है और एडमिट कार्ड अपलोड करना है, ठीक है। और यदि मिसमैच है, सेम नहीं है, तो आप वहाँ पर अपडेट भी कर सकते हैं। System will ask you capture your clean and clear photograph. Okay, system आपका क्या करेगा, अ, फ़ोटो लेगा एक क्लियर, और जो कि एग्ज़ाम टाइम में, अ, एग्ज़ाम टाइम में जो यूज़ की जाएगी, और ये सेम होना चाहिए RGPV के रिकॉर्ड के अनुसार होना चाहिए, ठीक है। फोटोग्राफ कैप्चर करने के बाद सिस्टम आपसे अपने RGPV लॉगिन से डाउनलोड किए गए एडमिट कार्ड की पीडीएफ कॉपी अपलोड करने के लिए भी कहेगा। जैसे ही फोटोग्राफ, अ, लेना कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको अपने एडमिट कार्ड की पीडीएफ कॉपी अपलोड करनी है, ओके।
और जब ऐसा आप कर लेंगे तब आपको सिस्टम में क्या होगा कि आपके सब्जेक्ट के नाम दिखेंगे, उनके कोड दिखेंगे और वो उस सब्जेक्ट की एग्ज़ाम कब होना है वो सारी चीज़ें आपको दिखेगी। ओके, यदि यहाँ पर कुछ आपको मिसमैच दिखता है, मतलब कुछ सब्जेक्ट ऐसे दिखते हैं जो आपको नहीं देना है या फिर आ, कुछ एरर होती है, तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर इस एड्रेस पर RGPV को मेल भी कर सकते हैं, आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व कर दी जाएगी। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, after submitting admit card and photograph system will generate a unique URL। जब आप एडमिट कार्ड की फ़ोटो कॉपी, सॉरी एडमिट कार्ड की जो पीडीएफ कॉपी है वो अपलोड कर देंगे और फोटोग्राफ अपलोड कर देंगे, तब आपको वो एक यूनिक यूआरएल देगा, मतलब कि ये एक लिंक देगा। ठीक है, इस लिंक को आपको सेव करके रखना है और इसी लिंक में जाकर आपको हमेशा एग्ज़ाम देनी है। आपकी जो बाकी सब्जेक्ट के जो एग्ज़ाम हैं वो जिस जिस टाइम पे होगी आपको इसी यूआरएल पर जाकर आपको एग्ज़ाम देनी है। तो इस यूआरएल को क्या बोला है इन्होंने कि आपको किसी से शेयर नहीं करना है, नहीं तो आपका क्या होगा कि एग्ज़ाम रद्द कर दी जाएगी। You can download the copy of URL in PDF format. आप इसे जो यूआरएल वो जनरेट करेंगे, यूआरएल जो देंगे उसे आप पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर दीजिए और इसे आप अपने पास सेव रखिए। ओके, इसको किसी के साथ शेयर नहीं करना है। और जब भी किसी एग्ज़ाम का टाइम होगा, मतलब किसी सब्जेक्ट की एग्ज़ाम होना है, तो आप उसी यूआरएल पर जाकर एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो दोस्तों यही थी सारी प्रोसेस। थैंक यू इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए और प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए। Thank you.